हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें study I Q I S Hindi.
नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। टॉपिक है, क्या है महाशक्ति कार्यक्रम। महाराष्ट्र सरकार के सार्वजनिक स्वास्थ्य विभाग ने महाशक्ति कार्यक्रम शुरू किया है। यह अपनी तरह की पहली ऐसी पहल है जिसके तहत प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों यानी PHC में प्रशिक्षित MBBS doctor नियुक्त किए जाएंगे। इसका मकसद महाराष्ट्र की ग्रामीण आबादी के मनोरोग मूल्यांकन के लिए MBBS डॉक्टरों को प्रशिक्षित करना है। इस कार्यक्रम का मुख्य फोकस गैर चिकित्सा देखभाल प्रदान करना होगा, जहां रोगियों की काउंसलिंग की जाएगी। अक्सर देखा गया है कि जानकारी और जागरूकता के अभाव में ग्रामीण आबादी चिंता, अवसाद और व्यक्तित्व विकार जैसे मानसिक स्वास्थ्य मुद्दों की पहचान करने में विफल रहते हैं। वे अक्सर अनिद्रा, सांस फूलना, हथेलियों और गर्दन में पसीना और acid reflux जैसे रोगों की शिकायत लेकर PHC यानी कि प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों पर जाते हैं, जबकि ये मानसिक रोगों के सामान्य लक्षण हैं। अतः मानसिक रोगों को ध्यान में रखकर डॉक्टरों को ऐसे रोगियों की पहचान करने के लिए प्रशिक्षित किया जाएगा। इससे शुरुआती उपचार और बेहतर रिकवरी में मदद मिलेगी और जरूरत पड़ने पर रोगियों को विशेषज्ञों की मौजूदगी में जिला केंद्रों के लिए रेफर किया जाएगा। सरकारी आंकड़ों के अनुसार प्रत्येक 100 रोगियों में से 75% परामर्श और जीवन शैली में बदलाव से ठीक हो जाते हैं, जैसे धूम्रपान और शराब का सेवन छोड़ने, नियमित दवा और व्यायाम, स्वच्छ भोजन की आदत आदि। कम से कम 14% रोगी जो मध्यम रोगियों की श्रेणी में आते हैं, उन्हें परामर्श के साथ साथ अधिक चिकित्सकीय हस्तक्षेप की आवश्यकता होती है। इसके अलावा शेष 1% रोगी ऐसे होते हैं जो गंभीर मानसिक विकारों का सामना करते हैं। ऐसे रोगियों को अस्पताल में भर्ती करने की आवश्यकता होती है। कार्यक्रम के तहत तीसरी श्रेणी के रोगियों के लिए प्रत्येक जिला अस्पताल में प्रवेश के लिए अपने बिस्तरों का 1%, जो कि संख्या में 10 है, सुरक्षित रखा जाएगा।